दुनिया में सबसे बड़ा ब्रश्टचार का स्कैम है कि किसी ना किसी दिन बीजेटी की सरकार बदलेगी और फिर कारवाई होगी और ऐसी कारवाई होगी कि मैं गारंटी कर रहा है फिर से कभी नहीं होगा कुछ साल पहले नरेंद्र मोदी जी ने ये हिंदुस्तान का जो पुलिटिकल फाइनाइंस का सिस्टम है उसको साफ करने की बात की थी और एलेक्टोरल बॉंड्स का जो कॉंसेप्ट है वो नरेंद्र मोदी जी ने डिवेलप किया और उसको इंप्लिमेंट किया और कुछी दिन पहले एलेक्टोरल बॉंड की सचाई देश को दुखी है बेसिकली जो नरेंद्र मोदी जी ने एलेक्टोरल बॉंड का कॉंसेप्ट रखा है वो दुनिया का सबसे बड़ा एक्स्टोर्शन रखे लिए मैं फिर से कह देता हूँ दुनिया का सबसे बड़ा नैशनल लेवल का एक्स्टोर्शन रखे लिए कमपनियों से हफ्ता लेने का तरीका है कमपनियों से कॉंट्रैक्ट का शेर लेने का तरीका है और शायद सबसे बड़ा दुनिया में सबसे बड़ा ब्रश्ट चार्ड का स्कैम है इसके सब आखड़ें आपके सामने हैं पूरी कंपनी के लिस्ट अभी आई नहीं है इसमें शेल कंपनीज है इसमें CBI, ED से प्रेशर डालके पैसा लिया जा रहा है डेट्स है कंपनी पर केस लगता है उसी के थोड़े दिन बाद BJP को पैसा मिलता है हजारों करोड रुपय का कॉंट्रैक मिलता है एक कट बीजेपी को डायरेक्ट मिलता है तो ये प्रधनमंत्री का कॉंट्सेप्ट है और दुन्या में सबसे बड़ा भरष्टचार का करप्शन का उधा रहा है जो तौप पांच डोनर्स हैं उसमें से तीन डोनर्स हो है जिनके हम पर IT है, CBI आती है तो उसके बाद वो डोनेट करते हैं अब कई चुनाव आयों की ओर से डेट विडिक पैर किया जाएगा चुनावों का तो ये कितना एहम मुद्दा रहने वाला है जोगजर चुनावों के लिए आप नहीं ये दिखी ये बहुत एहम मुद्दा तो है मगर इस स्केल का ब्रहश्टाचार इस लेवल का ब्रहश्टाचार कि आप देश की पूरे के पूरे इंफ्रस्ट्रक्चर को करप्शन करने में लगा दो CBI को, ED को, Income Tax Department को, Investigative सारी की सारी का रोल आप करप्शन बना दो और आइडिया किसका है आइडिया प्रधानमंत्री का है प्रधानमंत्री ने स्वयम कहा कि Electoral Bonds से Political Finance साफ होगा तो मतलब ये इससे बड़ा ब्रश्टाचा तो ही नहीं सकता और ये गड़करी जीने ने कराया हूँ ये नरेंद्र मोदी जीने कराया है ये हमारा फोकस आज ये ब्रश्टाचार पे है कल नहीं अच्छा तो यात्रा चल खब होगा ये तो चुनाओ 20-24 का है ये आपके लिए टू एंडाइ का चुनाओ चाहँगा और अगर कांग्रेस हाथी है तो फैंदी बार होगा कि 15 साल की लिए कांग्रेस सकता से बाहर होगा फैंदी आप आप इसको डिस्ठैक करने के खोशिक मद की जिहने एक यात्रा के बारे में नहीं हैं ये ब्रश्टाचार के बारे में Skills क हिंदुस्तान के पूरे इंस्टिउशन को लेकर नरेंद्र मुदी ने किया है तो आप कैंटली इसको डिस्काइट करने की कुछ फिदमत कीजिए बड़ा अबियस हो जाता है सब लोगों समझ आ जाता है कि इस तरह से बाराश्मी की जो पाइडिया है कि देना है और भी अलगर परजेश्ट में बार्टे को दो तुक्रा किया है जो यह हिंदुस्तान में स्टेट गवर्मन्ट आप्टर स्टेट गवर्मन्ट गया रहे है तो इन्होंने पूरे पूरे सिस्टम को एक्स्टॉर्शन का सिस्टम बना दिया है पुलिटिकल पूरे स्टॉक्चर को इन्होंने क्याप्चर कर दिया है सीबीया इन्वेस्टिकेशन नहीं करती है एडी इन्वेस्टिकेशन नहीं करती है एक्स्टॉर्शन करती है किसके लिए एगी बीजेपी के लिए तो जो तोड़ा गया उसको पीजेपी ने सेंट्रल लीडर्शिप ने तो आया तो ओवियस है वो तो मतलब अमिर्शा वोई काम करते रहते हैं उन्होंने उनको पैसा दिया ये भी सब जानते हैं पूरा मराश्ण जानता है स्ब्सक्राइब कर ईसका हिस्सा लेकर आया है तो नी कुस्वें इस है ऐसे में तेरा कहना है सुप्रीम कौट का रोल है है आपका रोल है यह पूरा का पूरा जो हिंदुस्तान का इंस्टिउशनल फ्रेमवर्क है इसको बीजेएपी ने कैप्चेर कर रखा है और पूरे सब सारे के सारे इंस्टिउशन्स इसी काम में लगे हुए है यह एंटी नैशनल एक्टिविटी हो रही है इससे बड़ी एंटी नैशनल एक्टिविटी हो ही नहीं सकती और दुन्या में सबसे बड़े लवल पर हो रही है सबसे मतलब मैक्सिमम जैसे किया जा सकता जैसे किया जा रहा है हिंदुस्तान में है वी आप फिर से वहीं सवाल पूछर। मैं आपको बता रहा हूं कि कॉंग्रेश पार्टी कॉंग्रेश पार्टी हिंदुस्तान की सरकार नहीं चलाती है कि उस पर dicscussion हो सकता है इंडिया अंडिया गड़ बंदन में discussion हो सकता है मज़र पॉइंट यह है कि CBI, ED, Income Tax Department का प्रयोग किया जा रहा है Companies को Extort किया जा रहा है बड़े-बड़े Contracts का Share लिया जा रहा है Contract देने से पहले Electoral Bonds दिया जा रहे है और फिर एक दम बाद Contract दिया जा रहा है Shell Companies उसमें भरी हुई है और ये पूरा का पूरा जो धाचा है प्रगान मंत्री ने क्रियेट किया है इनका brain child है इन्होंने कहा है कि बड़ी Electoral Bonds इंदुस्तान के राजनेती को साफ कर देगा Last question, last question अगे चलकर ऐसा होगा क्या कि आपको जिसने पंदें किया जा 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 है हो सकता है CBI और ED जैसी चीज नहीं है वो BJP के वजार है वो BJP के control में है हिंदुस्तान में जो हमारे institutions हुआ करते थे वो आज institutions हिंदुस्तान के नहीं है चाहिए एलेक्शन कमिशन हो चाहिए जो CBI हो, ED हो यह सब हो यह अब BJP RSS के हत्यार हैं यह हिंदुस्तान के institutions नहीं रहे इसी लिए यह जो हो रहा है यह हो पा रहा है अगर यह institutions अपना काम करते अगर CBI अपना काम करती, ED अपना काम करती तो यह नहीं होता तो उनको यह भ कर रहे हैं कि कि किसी ना किसी दिन BJP की सरकार बदलेगी और फिर कारवाई होगी और ऐसी कारवाई होगी कि मैं गारंटी कर रहा है यह फिर से कभी नहीं होगा तो उनको भी सूचना चाहिए थैंकियों